पीलीभीत ग्राम अडियारा में जनता परेशान है, कोई भी विकास कार्य नहीं हुआ है। यहाँ की जनता ने बताया कि इस गांव में कोई भी विकास कार्य नहीं हुआ है। यहाँ गलियों में गंदा पानी भरा रहता है और इसी गंदगी से बीमारियों का जन्म होता है। इस गांव में सफाई कर्मचारी भी नहीं आता है और गांव वालों ने बताया कि सफाई कर्मी कभी देखने को भी नहीं मिलता है। यहाँ की जनता ने बताया कि बरसात के मौसम में हम सभी गांव वालों को गलियों में भरे गंदे पानी से गुजरना पड़ता है। इसी गंदे पानी में बीमारियां पनपती हैं। गांव वालों ने बताया कि पिछले 85 वर्षों से ऐसी ही गंदगी का सामना करना पड़ रहा है। इसी गंदगी के कारण पिछले वर्ष एक छात्र की मौत भी हो गई थी। यहाँ की जनता ने बताया कि प्रधान जी कभी कभार गांव में आते हैं पर विकास करने का आश्वासन देकर चले जाते हैं। जब यहाँ की जनता सचिव से मिली तो सचिव साहब ने कहा कि अभी रुको, सब काम हो जाएगा। और सचिव साहब हमेशा झूठा आश्वासन देते रहते हैं पर कार्य बिल्कुल नहीं कराते। यहाँ की गरीब जनता का कहना है कि हम लोग शौचालय व आवास के नाम पर पैसे नहीं दे पाते हैं, इसीलिए हम लोगों को आवास व शौचालय नहीं दिए जा रहे। बगैर शौचालय के यहाँ के लोग शौच के लिए बाहर जाते हैं। यहाँ की जनता ने कहा कि सचिव को पैसे न दिए जाए तो कोई कार्य नहीं होगा। इस गांव की गरीब जनता ने ये भी कहा कि सचिव बड़े बड़े लोगों को आवास व शौचालय देते हैं, जिससे सचिव साहब की जेब भर सके। सचिव साहब कई वर्षों से इसी गांव में तैनात हैं। वह सचिव के बड़े बड़े नेताओं व अधिकारियों से पकड़ है। यहाँ की जनता जब सचिव की शिकायत करना चाहती है तो सचिव साहब कहते हैं कि अगर तुम लोगों ने मेरी शिकायत की तो मैं तुम्हें कोई भी सरकारी लाभ नहीं दूंगा और ज्यादा शिकायत पर उतरोगे तो मैं तुम लोगों की ऐसी लिस्ट बनाऊंगा कि तुम लोगों को कभी भी सरकारी लाभ नहीं मिलेगा। सच बात तो ये है कि सचिव के ऊपर तक शासन व प्रशासन से काफी पहुंच है, इसलिए सचिव साहब कई वर्षों से इस ग्राम से नहीं हटाए जा रहे हैं और सचिव प्रधान की मिलीभगत होने के कारण सरकारी पैसों को बांट लिया जाता है। सचिव साहब का कहना है कि हमें हटाने वाला कोई भी नहीं है, क्योंकि सचिव साहब की अच्छे अच्छे नेताओं से पकड़ है। इस गांव की जनता मजदूरी करके अपना व अपने परिवार का पालन पोषण करती है। हम लोग इस आज़ाद देश में तो जीते हैं, पर हमारा गांव अंग्रेजी शासन जैसा है और हम सभी गांववासी ऐसे दबंग सचिव की शिकायत नहीं कर सकते। सरकार भले ही लाख दावे करे, पर ऐसे भ्रष्ट सचिव के होने पर इस गांव का कुछ भी नहीं हो सकता।
नाम राधेश्याम है भैया।
पिताजी का नाम?
श्री नारायण लाल।
अच्छा ये बताइए, आपके सफाई वफाई नहीं है, क्या है पूरा मामला ये गाँव?
भैया यहाँ पे कोई सफाई वफाई वाला आता ही नहीं है, ठीक है। और क्या बता, सफाई चौमास महीने में तो यहाँ निकलना ही मुश्किल हो जाता है भैया,
कैसे निकलते फिर आप लोग बरसात में?
पानी में ही जाते निकल के, और क्या करें फिर।
अच्छा, प्रधान या सचिव से कभी नहीं कहा आप लोगों ने?
कहा भैया वो आते नहीं, कोई देख के चले जाते हैं सीधे सीधे, और आते हैं कहने का मतलब देख के चले जाते हैं, करवाते कोई नहीं यार,
नहीं आते हैं। सफाई कर्मचारी कभी आया यहाँ पर?
कोई नहीं आया भैया अभी तक तो आया नहीं फिलहाल, 20 साल हो गई, इसके बाद तो पता नहीं कुछ।
क्या नाम है आपका?
पुष्पा देवी।
पति का नाम?
वासुदेव।
अच्छा ये बताइए, कौन से गांव में रहती हो?
हम अडियारा।
अच्छा ये बताइए, आपके पास कोई सरकारी लाभ मिला है अभी तक? नहीं, कुछ नहीं मिला।
कुछ नहीं मिलो। हाँ।
आवास वगैरह नहीं मिला है।
ना, नहीं मिला।
तो आप फिर शौच के लिए जैसे शौचालय नहीं, कहाँ पर जाती हो? मतलब
शौचालय को तो हमने अपना बना रखा है।
अपना बना रखा है।
हाँ।
अच्छा, कोई सरकारी नहीं मिला है।
हाँ।
अच्छा चलिए, कोई घर में पेंशन वगैरह क्या है? आप बता रही थी अब बिटिया हमारी विकलांग।
नहीं, हमारी विकलांग है बिटिया, दोनों आंखों से नेत्रहीन।
अच्छा, आपने अभी तक प्रधान जी से नहीं कहा कि हमारी पेंशन बनवा दो?
नहीं, प्रधान जी को हमने कागज दिए, प्रधान जी को कम से 2-2.5 साल रखे थे, फिर उनसे बूझा कुछ हुआ आया नहीं। कई वो हमने जमा किए थे, वो पता नहीं रिजेक्ट हो गए तहसील में, कुछ नहीं। फिर एक दिन हम गए थे तहसील जो ब्लाक को, तो ब्लाक में सचिव, फिर यहाँ दूसरे जन को कमरा देखने आया, उसने अब हमारा टूटा फूटा देखा ही नहीं, अब वो चला गया।
जिला कुशीनगर के कोटवा ब्लॉक के अंतर्गत ग्राम सभा का बभनौला के टोला कपड़थीका में 2 रोज पूर्व आग लगने से 6 घर जलकर राख हो गए थे। उसी बगल के ग्राम सभा धुआं टीकर के ग्राम प्रधान पद के प्रत्याशी युवा समाज सेवी अब्दुल्ला अंसारी ने कुछ जरूरतों का सामान बांटा। साथ में अशोक साहनी, संजय कुमार, एजाज अंसारी, अमजद अली सखील आदि उपस्थित रहे। युवा समाज सेवी ने आगजनी पीड़ितों को बहुत से जरूरत के सामान बांटे। सरवर वारसी की रिपोर्ट।